नमस्कार मेरे प्यारे विद्यार्थियों, आप सभी का एक बार पुनः स्वागत करते हैं आपके अपने YouTube platform Sandhya computer classes पर। मेरे प्यारे विद्यार्थियों, rscit मुख्य एग्जाम यानी 23 जुलाई के लिए जो आपके समक्ष होने वाला है, आप इस मॉडल पेपर के अंदर वो इंपॉर्टेंट 35 क्वेश्चंस देखेंगे जो आपके एग्जाम के अंदर आपकी बार बिल्कुल ही दिखने वाले हैं। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, बिना देर किए आगे बढ़ते हैं पहले क्वेश्चंस की ओर। अगर अगर आप इस प्लेटफॉर्म पर नए हैं तो चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करना, साथ ही बेल आइकन को अवश्य दबाएं ताकि आने वाले प्रत्येक वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। देखिए मेरे प्यारे विद्यार्थियों, पहला क्वेश्चन है माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट का बेहतरीन क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम में आपकी बार बिल्कुल बनने की संभावना है। मोशन पाथ क्या है? तो आप सभी को याद रखना भी मोशन पाथ क्या होता है। तो एक एनिमेशन के अंदर भी क्या होता है, एक आइटम होती है उसको मूव करने की एक विधि कह सकते हैं। यानी अगर ये मोशन पाथ का क्वेश्चन बन जाता आपके एग्जाम के अंदर तो आप ये अवश्य याद रखना, ये स्लाइड को आइटम पर मूव करने की एक विधि कह सकते हैं, ऑप्शन बी। नेक्स्ट आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने है। एक वर्कशीट में रो तथा कॉलम टाइटल को होल्ड करने हेतु ताकि जब वर्कशीट को स्क्रॉल किया जाए तो वह स्क्रॉल ना हो, निम्नलिखित में से किसका उपयोग करेंगे? जो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल के अंदर जो शीट होती है उस शीट के अंदर रो और कॉलम काफी सारे होते हैं, आपने देखे होंगे। इसमें से किसी भी एक कॉलम अथवा किसी भी रो को आप एक जगह पे होल्ड करना चाहते हैं ताकि जब भी आप उसको स्क्रॉल करेंगे तो वो वहीं पे रह जाएगा, बाकी सब यहाँ पे स्क्रॉल होते हैं। तो इसके लिए आप किसका उपयोग करेंगे? फ्रीज पेन कमांड होता है, ये इसका करेक्ट आंसर हो जाता है। यानी ऑप्शन बी ए पे जो लिखा हुआ है फ्रीज पेन कमांड, इसका क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने है। माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल 2010 में चयनित सेल से एक चार्ट बनाने के लिए कौन सी कीबोर्ड कुंजी का उपयोग किया जाता है? मैंने कई बार बोला हुआ है कि जब भी आप ये क्वेश्चंस देखते हैं तो आप इसको मोस्ट कर दीजिए, यानी आपके एग्जाम के अंदर आपकी बार ये बिल्कुल दिखने वाला है। तो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में 2010 में जो सेल होती है उसमें एक चार्ट बनाना चाहते हैं, यानी कुल मिला के आप कह सकते हैं न्यू चार्ट। तो न्यू चार्ट की जो शॉर्टकट की होती है वो क्या होती है मेरे प्यारे विद्यार्थियों? एफ इलेवन होती है। यानी ऑप्शन ए बी विकल्प यहाँ से क्या माना जाएगा? Correct answer. नेक्स्ट आगे वाला क्वेश्चन है, एक खाली जगह नेटवर्क या इंटरनेट के माध्यम से आपके कंप्यूटर तक पहुंच प्राप्त करने से हैकर्स या दुर्भावनापूर्ण सॉफ्टवेयर को रोकने में मदद करता है। तो ये क्वेश्चंस कई बार बना है, बेहतरीन क्वेश्चंस है। आपके कंप्यूटर के अंदर जो नेटवर्क अथवा इंटरनेट से आने वाली जो फाइलें होती हैं उनसे रक्षा करने का कार्य कौन करता है? फायरवॉल। यानी क्वेश्चंस आपके एग्जाम में बन जाता है तो आप इस फायरवॉल ऑप्शंस को अवश्य याद रखना। ऑप्शंस नंबर ए इसका क्या हो जाएगा? Correct answer.
नेक्स्ट आगे वाला क्वेश्चन है एम एस वर्ड 2010 में फॉर्मेट पेंटर का उपयोग करके विशिष्ट पाठ के प्रारूप की प्रतिलिपि बनाने की शॉर्टकट की पूछी। यानी टोटली आपको यहाँ पे याद रखना कि भाई ये एग्जाम में क्वेश्चंस कई बार बना हुआ है कि फॉर्मेट पेंटर की शॉर्टकट की क्या होती है, तो आप अवश्य याद रखना भाई कंट्रोल शिफ्ट के साथ में सी होती है। क्या होती है? कंट्रोल शिफ्ट के साथ में सी। विकल्प ऑप्शंस यहाँ पे ए है ना, ये इसका क्या माना जाएगा? करेक्ट आंसर माना जाएगा। नेक्स्ट आगे वाला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स है, विंडोज टेन पर फाइल फोल्डर को लॉक करने में आपकी कौन सी एप्लीकेशन मदद करती है? तो ये क्वेश्चन काफी बेहतरीन है, क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछा गया है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? फोल्डर लॉक। यानी कोई भी आपके जो कंप्यूटर के अंदर आप फाइल फोल्डर को लॉक करना चाहते हैं तो आप किसका उपयोग करेंगे? फोल्डर लॉक विकल्प यहाँ से सुनेंगे, यानी ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन सी विकल्प यहाँ से करेक्ट माना जाएगा। नेक्स्ट आगे वाला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवन, जब कोई यूजर खाली जगह पर माउस ले जाता है तो वे हैंड के आकार में बदल जाता है। तो आप इनमें से ऐसा कौन सा विकल्प देखेंगे जब भी आप इसके ऊपर जो माउस पॉइंटर को लेके जाते हैं तो वो हैंड के आकार यानी हैंड के निशान का हो जाता है। तो आप सभी लोग अवश्य याद रखना ये बात किसकी हो रही है, हाइपरलिंक की। पहली बात तो इसकी शॉर्टकट की एग्जाम में आती है तो कंट्रोल के साथ में के होती है। क्या होती है? कंट्रोल के साथ में के होती है इसकी शॉर्टकट की। और आप जब भी हाइपरलिंक का उपयोग करेंगे तो जो माउस के जो तीर आकार का निशान है ना वो हैंड के आकार में बदल जाता है। कैसे? हैंड के आकार में बदल जाता है, यानी इस तरह से वो आप निशान देखेंगे। वो कब होता है? जब आप हाइपरलिंक का उपयोग करते हो। और हाइपरलिंक जो यूज करते हैं उसके साथ में आप क्या दबाएंगे भाई? कंट्रोल की का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट आगे वाला क्वेश्चन, आईएसपी का पूरा नाम क्या होता है? अच्छा क्वेश्चन है, आईएसपी का पूरा नाम क्या होता है? इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर होता है। ऑप्शंस यहाँ पे है ना, ए जो है ना ये इसका क्या माना जाएगा? करेक्ट आंसर माना जाएगा, यानी internet service provider, options number A यहाँ से ये इसका करेक्ट आंसर माना जाता है। नेक्स्ट आगे वाला क्वेश्चन है, कौन सा ऐप नागरिकों के मुद्दों को हल करने और समाधान प्रदान करने के लिए बनाया गया है? तो नागरिकों के मुद्दों को हल करने और समाधान प्रदान करने के लिए कौन सा है? राजस्थान संपर्क होता है। इस ऐप के ऊपर आप कोई भी शिकायत दर्ज कर सकते हैं। इसके हेल्पलाइन नंबर 181 होते हैं, ये भी आप लोग अवश्य याद रख लेना। नेक्स्ट आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, पैराग्राफ की प्रत्येक लाइन को लेफ्ट और राइट मार्जिन के मध्य अलाइन करता है। अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में कई बार पूछा गया है। तो पैराग्राफ होता है उसकी जो प्रत्येक लाइन को लेफ्ट और राइट मार्जिन ऐसे करना वो किसका कार्य होता है? भाई जस्टिफाई का कार्य होता है। एक अलाइनमेंट का प्रकार होता है जिसकी शॉर्टकट की कंट्रोल के साथ में क्या होती है? जे विकल्प होता है।
नेक्स्ट बढ़ेंगे आगे वाले क्वेश्चंस की और अच्छा क्वेश्चन है, जिन फाइलों और फोल्डरों को आप हटाना चाहते हैं उसके लिए अस्थायी भंडारण कौन सा फोल्डर प्रदान करता है? तो आप जो भी फाइल होती है उसको आप हटाना चाहते हैं तो वो हट, हटी गई जो फाइल होती है वो कहाँ पे जाती है? वो रिसाइकल बिन के अंदर चली जाती है। कहाँ पे जाएगी भाई? रिसाइकल बिन के अंदर चली जाती है। ऑप्शन सी विकल्प यहाँ से इसका करेक्ट आंसर माना जाएगा। नेक्स्ट आगे वाला क्वेश्चन है, निम्न में से एंटीवायरस का उदाहरण नहीं है। तो आप सभी लोग अवश्य याद रखना भाई, एंटीवायरस कौन सा नहीं होता, मैंने कई बार ये क्वेश्चन डाला है। जो नेटस्केप नेविगेटर होता है ना, ये तो किसका उदाहरण होता है भाई? वेब ब्राउजर का उदाहरण होता है, जैसे गूगल क्रोम वगैरह होता है ना, माइक्रोसॉफ्ट एज वगैरह, इस तरह से ये किसका उदाहरण होता है? वेब ब्राउजर का उदाहरण होता है, इसलिए ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बाकी Norton, Kaspersky, Quick Heal ये सभी एंटीवायरस के उदाहरण के अंदर आते हैं। नेक्स्ट आगे वाला क्वेश्चन है, डेटा पॉइंट की वास्तविक वैल्यू क्या कहलाती है? मैं प्रत्येक मॉडल पेपर के अंदर क्वेश्चंस को ऐड कर रहा हूँ क्योंकि आपके एग्जाम के अंदर आपकी बार देखेगा। डेटा पॉइंट की वास्तविक वैल्यू है ना, वो किस नाम से जानी जाती है, आपको याद रखना है, वो डेटा लेबल्स कहलाते हैं। क्या कहलाएगी भाई? डेटा लेबल्स। ऑप्शन बी विकल्प यहाँ से करेक्ट आंसर माना जाएगा। नेक्स्ट, बाईं तरफ के किसी अकेले अक्षर को मिटाने के लिए कौन सी कुंजी दबाई जाती है? तो आपको याद रखना है कि अगर बाईं ओर से पूछा गया, कहाँ से पूछा गया है, बाईं ओर से पूछे तो, तो आप बोल देना भाई बैक स्पेस, और अगर दाईं ओर से मिटाने की कभी एग्जाम में बात होती है तो दाईं ओर से उल्टा आप कर देना, डिलीट हो जाएगा। दायां से डिलीट और बायां से बैक स्पेस, ये मिटाने के लिए आप काम में ले सकते हैं। नेक्स्ट आगे वाला क्वेश्चन, वह कौन सा डिवाइस है जो एनालॉग सिग्नल को डिजिटल सिग्नल में परिवर्तित करता है? तो एनालॉग सिग्नल को डिजिटल सिग्नल में बदलने वाला डिवाइस होता है उसको मॉडेम कहा जाता है। क्या बोलेंगे भाई? उसको मॉडेम बोलेंगे। मॉड्यूलेटर, डी मॉड्यूलेटर इसका पूरा नाम होता है। एक नेटवर्क कनेक्टिविटी का प्रकार होता है जो एक उच्च जो कनेक्टिविटी के अंदर आता है इंटरनेट के अंदर। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन के सामने, कौन सी मेमोरी के डेटा को बिजली के सिग्नल से मिटाया जा सकता है? कई बार क्वेश्चंस डाला है तो भाई जहाँ पे डबल ई आता है यानी electrical erasable programmable read only memory, option D विकल्प जो लिखा हुआ ये इसका क्या माना जाएगा? करेक्ट आंसर माना जाएगा। नेक्स्ट आगे वाला क्वेश्चन है, विंडोज 10 में किसी भी ऑब्जेक्ट का स्क्रीनशॉट लेने के लिए निम्न में से किसका उपयोग किया जाता है? तो आप विंडोज 10 में कोई स्क्रीनशॉट वगैरह लेना चाहते हैं, सेवन हो, विंडोज 10 हो, उसमें आप ये जो स्निपिंग टूल्स देखते हैं ना, ये विकल्प आपको स्क्रीनशॉट लेने की सुविधा प्रदान करता है, यानी ऑप्शन सी विकल्प यहाँ से क्या माना जाएगा? करेक्ट आंसर होता है। नेक्स्ट, एम एस पावर पॉइंट में डुप्लीकेट स्लाइड इंसर्ट करना चाहते हैं। भाई डुप्लीकेट स्लाइड और न्यू स्लाइड आप दोनों क्वेश्चंस याद रख के जाना। एक तो क्वेश्चन आपके आ सकता है न्यू स्लाइड डालने की शॉर्टकट कीज और एक आ सकता है आपके डुप्लीकेट स्लाइड डालने की शॉर्टकट कीज। तो ये आप सभी लोग अवश्य याद रखना, डुप्लीकेट स्लाइड की शॉर्टकट कीज पूछे ना तो आप बोल देना भाई डुप्लीकेट स्लाइड की शॉर्टकट कीज तो कंट्रोल के साथ में डी होती है, और कंट्रोल जो यहाँ पे एम लिखा हुआ मिल जाए आपको कंट्रोल के साथ में एम, ये कंट्रोल एम क्या होती है? न्यू स्लाइड की होती है। किसकी होती है ये भाई? ये न्यू स्लाइड की होती है।
आगे वाला क्वेश्चन है नेक्स्ट स्क्रीन के सामने, विंडोज 10 में brightness, speaker volume, battery status, wireless network, screen resolution आदि विकल्प किस ऑप्शंस में होता है? तो ये मैं कई बार आपके एग्जाम के अंदर ये क्वेश्चंस बना है और मैंने कई बार मॉडल पेपर के अंदर डाला भी है इस क्वेश्चंस को। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा Windows mobility centre, option number यहाँ पे सी विकल्प यहाँ से बिल्कुल सही माना जाएगा। नेक्स्ट, पैराग्राफ को दाएं या बाएं मार्जिन से दूर ले जाने की प्रक्रिया खाली जगह से संदर्भित करते हैं। तो भाई पैराग्राफ के अंदर दायां या बायां ये दूर ले जाने की प्रक्रिया को आप इंडेंटिंग बोलेंगे। इसके अंदर दो तरह की होती है, इंक्रीज इंडेंट का मतलब आगे बढ़ाना और डिक्रीज का मतलब लेवल को कम करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, निम्न में से कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम मल्टीटास्किंग को वास्तव में लागू नहीं करता है? तो ऐसा कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम है जिसमें एक समय में एक से ज़्यादा कार्य नहीं किया जा सकता है, मल्टीटास्किंग का काम नहीं हो सकता, तो वो कौन सा है भाई? एम एस डॉस। कौन सा होता है? एम एस डॉस होता है जो मल्टीटास्किंग को लागू नहीं करता है। बाकी ये तीनों आ, करेंगे। ऑप्शन सी विकल्प इसका यहाँ पे क्या माना जाएगा? राइट आंसर माना जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं आगे वाले क्वेश्चंस की और निम्न में से हैंडल डिवाइस के प्रकार नहीं है। देखिए हैंडल डिवाइस यानी जिसको आप आसानी से अपने हाथों में रख के इस्तेमाल कर सकते हैं, आ, तो यहाँ पे नहीं है पूछा गया। देखो स्मार्टफोन आराम से हो सकता है, टैबलेट हो जाएगा, फीचर्स फोन हो जाएगा, लेकिन लैपटॉप होता है ना, ये लैपटॉप इसका उदाहरण नहीं है, यानी ऑप्शन नंबर डी इसका क्या माना जाएगा? Correct answer. नेक्स्ट है हॉटस्पॉट के लिए किस कनेक्टिविटी की आवश्यकता होती है? भाई हॉटस्पॉट आप चलाना चाहते हैं तो आप दूसरे मोबाइल के अंदर आपको क्या देखना पड़ेगा भाई? वाईफाई होना बहुत जरूरी है। ऑप्शन नंबर ए है ना, ये इसका करेक्ट आंसर माना जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं आगे वाले क्वेश्चंस की और जीपीएस का पूरा नाम क्या होता है? अच्छा क्वेश्चन है, जीपीएस का मतलब होता है ग्लोबल पोजीशनिंग सिस्टम, यानी ऑप्शन नंबर जो बी पे जो लिखा हुआ है ये इसका क्या माना जाएगा? करेक्ट आंसर माना जाएगा। अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम के अंदर कई बार ये पूछा गया है तो आप लोग अवश्य याद रख लेना। नेक्स्ट आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, पीएनआर स्थिति ट्रैकिंग से क्या अर्थ होता है? तो देखिए पीएनआर का मतलब होता है पैसेंजर नेम रिकॉर्ड। जब भी आप ट्रेन टिकट बुकिंग करते हैं तो उसमें आपके जो यात्री का जो नाम रिकॉर्ड होता है वो इसमें अंकित होता है। तो इसका मतलब टिकट की स्थिति जांचने के लिए या लगाने के लिए आपको यहाँ पे इस, आ, इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। टिकट की स्थिति का पता लगाने के लिए आप पीएनआर स्थिति ट्रैकिंग के अंदर आप जा सकते हो, ठीक है। आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, ई गवर्नेंस से क्या तात्पर्य होता है? तो जो इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से जो आप नागरिकों तक जो सेवाएं पहुंचती हैं सरकार की, वो ई गवर्नेंस के अंदर ही आता है। तो इसका मतलब यहाँ पे क्या हो जाएगा, ऑनलाइन जितने भी स्कीम्स होती हैं वो ई गवर्नेंस के अंदर आती हैं। इसका मतलब यहाँ पे ई गवर्नेंस का यहाँ पे तात्पर्य हो जाएगा क्या, इलेक्ट्रॉनिक गवर्नेंस। ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए विकल्प इसका करेक्ट आंसर माना जाएगा। नेक्स्ट आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, गलत युग्म की पहचान कीजिए। राज ई साइन, भाई राज ई साइन तो बिल्कुल यहाँ पे कस्टमाइज क्यूआर फोटो सक्षम डिजिटल हस्ताक्षर प्रणाली का उदाहरण होता है।
राज सेवा द्वार राजस्थान सरकार द्वारा शेयर किया गया एक जीआईएस का उदाहरण है क्या? नहीं, ये तो जीआईएस तो क्या होता है भाई, जीआईएस का मतलब जियोग्राफिकल इंफॉर्मेशन सिस्टम होता है। राज एईएम बिल्कुल ये एंटरप्राइज वेब कंटेंट प्लेटफॉर्म का उदाहरण होता है और रास ये जीपीएस मॉनिटरिंग और बायोमेट्रिक उपस्थिति प्रणाली का उदाहरण होता है। इसका मतलब जो बी विकल्प है ना, ये इसका सही नहीं है, बाकी तीनों सही है, क्योंकि राज सेवा द्वार ये तो दो अलग अलग नेटवर्क को जोड़ने के लिए काम में लिया जा सकता है। राजस्थान के प्रत्येक ग्राम पंचायत तक फैला गया एक नेटवर्क कह सकते हैं राज सेवा द्वार। तो यहाँ पे जीआईएस लिखा गया है, ये गलत विकल्प है, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा राजस्थान संपर्क का चरण या स्टेप नहीं है? भाई इसमें आप जब भी शिकायत दर्ज करते हो राजस्थान संपर्क के ऊपर तो इसमें अलग अलग आपको स्टेप का सामना करना पड़ता है, तो उसमें काफ़ी सारे स्टेप होते हैं, लेकिन उसमें से देखिए ये जो स्क्रूटिनाइजेशन दिया हुआ ये कोई विकल्प नहीं होता है, बाकी रजिस्ट्रेशन होता है, मॉडरेशन होता है, अलोकेशन होता है, वेरिफिकेशन होता है, ये सब होते हैं, लेकिन यहाँ पे स्क्रूटिनाइजेशन विकल्प यहाँ पे नहीं होता है, इसलिए आप इसको याद रख लेना। आगे वाला क्वेश्चन से नेक्स्ट स्क्रीन के सामने आपकी एम डबल ओ सी यानी मॉक का पूरा नाम क्या होता है? तो आप लोग सभी यहाँ पे सभी से रिक्वेस्ट करता हूँ, आप सभी लोग बताइएगा इसका मॉक का पूरा नाम क्या होता है। मैसिव ओपन ऑनलाइन या मैसिव ऑनलाइन ओपन कोर्सेज होता है। ऑप्शन ए विकल्प इसका करेक्ट हो जाएगा। ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बार डायरेक्टली पूछा जा चुका है। मैं जल्दी जल्दी क्वेश्चंस करवा रहा हूँ क्योंकि आपके एग्जाम के लिए मात्र कुछ टाइम रहा है और मैं रिवाइज करवा रहा हूँ। शाम को आने वाली छः बजे लाइव क्लास के अंदर आप सभी लोग अवश्य जुड़ना, ताकि उसके अंदर बेहतरीन क्वेश्चंस आपको करवाए जा रहे हैं। राजस्थान संपर्क द्वारा राजस्थान सरकार द्वारा लॉन्च किया गया क्लाउड बेस्ड स्टोरेज समाधान कौन सा है? तो देखिए राजस्थान सरकार द्वारा एक चलित एक cloud based storage, cloud based storage का मतलब क्या हो जाएगा भाई? यहाँ पे बात किसकी कर रहा है? राज ई वॉल्ट की बात कर रहा है, राज ई वॉल्ट की बात कर रहा है। ऑप्शन बी विकल्प यहाँ से करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, क्लाउड स्टोरेज प्लेटफॉर्म के उदाहरण कौन से हैं? ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में अब की बार दिखने वाला है। गूगल ड्राइव हो जाएगा, माइक्रोसॉफ्ट वन ड्राइव भी होगा, ड्रॉप बॉक्स भी होगा। ऐसी स्थिति में हम क्या करेंगे भाई? उपरोक्त सभी यानी डी विकल्प इसका करेक्ट माना जा सकता है, यानी जाएगा। आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने है, निम्नलिखित में से वह कौन सा साइबर खतरा है जो कंप्यूटर सिस्टम को ओवरलोड करके उसे धीमा बनाता है? तो ऐसा कौन सा साइबर खतरा जो कंप्यूटर के ऊपर ओवरलोड करता है और उसे धीमा बनाने का कार्य करता है? यानी ऑप्शन सी विकल्प है ना, ये डिनायल ऑफ सर्विसेज यही कंप्यूटर के ऊपर अटैक करता है और कंप्यूटर को स्लो करने का कार्य करता है ओवरलोड करके। आगे वाला क्वेश्चन है नेक्स्ट आपकी स्क्रीन के सामने है, किस प्रकार की धारा विश्वासघात का अपराध है? तो भाई विश्वासघात का अपराध यानी धारा 420 की बात हो रही है, ऑप्शन सी यहाँ से करेक्ट आंसर इसका हो जाता है। नेक्स्ट आगे वाला क्वेश्चन है, एक कंप्यूटर का बेसिक यूजर अकाउंट जिस पर अभिभावक के नियंत्रण रखा जाता है। तो देखिए बेसिक यूजर अकाउंट पूछा है तो ये तो होता है भाई स्टैंडर्ड। जब बेसिक की बात होता तो बेसिक कौन सा होता है? स्टैंडर्ड। और जब स्पेशल अकाउंट की बात होती है, विशेष अकाउंट की बात होती है तो वो एडमिनिस्ट्रेटर अकाउंट होता है। इसमें विंडोज, विंडोज 10 की प्रत्येक सेटिंग या विंडोज की प्रत्येक सेटिंग तक पूछा जा सकता है किसके माध्यम से? ऑप्शन नंबर बी।
इस एडमिनिस्ट्रेटर के माध्यम से। लेकिन यहाँ पे क्या पूछा गया, बेसिक यूजर अकाउंट पूछा, इसलिए यहाँ पे यहाँ पे इसका आंसर तो क्या हो जाएगा भाई, ऑप्शन ए स्टैंडर्ड अकाउंट होता है। नेक्स्ट आगे वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने है, निम्नलिखित में से कौन सा एक आउटलुक अकाउंट का प्रकार नहीं है। देखिए आउटलुक अकाउंट के अंदर कौन कौन सा होता है भाई, माइक्रोसॉफ्ट एक्सचेंज ये भी होता है, व्यापार सेटिंग के लिए काम में आता है। पीओपी आप जो भी निजी ईमेल प्राप्त करते हो डाउनलोड इसके माध्यम से की जा सकती है। और आईएमएपी ये इंटरनेट मैसेज एक्सेस प्रोटोकॉल जो आप कह सकते हैं जो डाउनलोड कर, करवाने के बाद में जो दिखाई देता है वो आईएमएपी के अंदर दिखाई देता है। बाकी स्टैंडर्ड ये तो एक कंप्यूटर यूजर अकाउंट का प्रकार होता है भाई, आउटलुक का थोड़ी ना होगा। तो यहाँ पे ऑप्शंस क्या हो जाएगा, सी विकल्प। तो ये मैं आपके समक्ष लेके आया था थर्टी फाइव इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। मैंने थोड़े जल्दी जल्दी क्वेश्चंस करा हैं क्योंकि मेरे पास भी थोड़ा कम टाइम था और आपके पास भी एग्जाम के लिए कम टाइम है। तो आप इन पैंतीस क्वेश्चंस को एक बार अवश्य देखना क्योंकि एग्जाम के अंदर आपकी बार बिल्कुल आपके दिखने वाले हैं। और ये पैंतीस वो क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम के अंदर पहले भी कई बार पूछे जा चुके हैं। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, शाम को आने वाली लाइव क्लास के अंदर आप सभी लोग अवश्य ज्वाइन होना। आ, मिलेंगे एक और अन्य वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय भारत।